वेलो, फ्रेंड्स देखो पैसे बोईस आप लोगों को इससे पहले ये पैसे बोईस का आपका दस् longtime वीडियो होगा तो आप लोगों ने पैसे बोईस के जो जनलर लूम्स थे वो किलियर किये उसके बाद जो कुशन वर्ड़ थे जिनमें आप लोगों को problem थी तिए अभी मैंने आपको कोई spacer rule पैसे boys का नहीं बताया है इसके बाद जो imperative sentence है चुकि imperative sentence को हिंदी से English में translate करने में problem थी तो उसके लिए पहले आप लोगों को हिंदी से English में translation बताया गया फिर imperative sentence का जिस तरीके का mood होता है यानि imperative sentence आपका कौन-कौन सा भाव दर साता है order है, advice है और request है उन तीनों को आप लोगों को अलग-लग बताया गया इसके बाद इनके passive बताये गया तो passive में अभी imperative के आप लोगों को general जो imperative होते हैं सामाने तरीके से जिससे हर तरीके के imperative का passive बन जाता है इसके पिछले वीडियो में आप लोगों ने वो देखा चलिए आप आज अलग-लग करके देखते हैं यानि अगर किसी sentence में order होगा तो आप उसे अलग तरीके से बना सकते हैं अगर किसी sentence में advice होगा तो आप उसे अलग तरीके से बना सकते हैं और रिक्वेस्ट होगा तब आप उसे अलग तरीके से बना सकते हैं लेकिन एक जो जनरल रूल है जो इन तीनों पर फॉल होता है वो इसके पिछले वीडियो में मैंने आपको बता दिया चलिए आज फिर से एक इस वीडियो में आपको अलग अलग तरीके से समझ में आएगा जैसे एक सामानी सी बात है कि अगर कोई सेंटेंस आपके सामने इंपरेटिव है देखिए कुछ आप मैंसे एक दो इस वीडियो के कमेंट्स जिस तरीके से आप लोगों ने किये हैं उससे मैं आपको एक बात बताना चाहरा हूँ कि जो वीडियो आप देखती है तो हर एक वीडियो पे नमबरिंग पड़ी हुई है फर्ष्ट है, सेकिंड है, थर्ष्ट है, आप कोई भी टॉपिक अगर पढ़ना चाहते हैं तो उस टॉपिक का यह जरूर याद रखिये कि आपको उसके सारे वीडियो पढ़ने है जैसे अगर आप पैसे बोईस अच्छे करना चाहते हैं तो पैसे voice का जो first video आप वहाँ से start करिए अगर आप ऐसा करेंगे तो मेरे ख्याल से आपको जाद अच्छा समझ में आएगा मैंने आपको तीनों बता दिये थे यानि imperative sentence से order का बोद भी होता है imperative sentence से request का बोद भी होता है और imperative sentence से advice का बोद भी होता है इनके तीनों के जनरल किस तरीके से बनते हैं वो मैंने आपको बता दिये यानि हम let के तुरू बना सकते हैं लेकिन आज मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जब imperative sentence order का बोद करें पहले तो एक सामाने सी बात देखिए कि अगर किसी sentence में आपके पास ट्रांजिटिव बर्ब नहीं ये क्यों कुछ अंग्रेजी के टरंस हैं अगर आपने ये अच्छे कर लिए तो विस्तास मानिए कि आपकी अंग्रेजी बहुत एजी हो जाईगी यानि ट्रांजिटिव बर्ब वो होता गया है तो साहिए मैंने पैसे बोई जब स्टार्ट किये थे तब भी आपको बताया था कि जिन सेंटेंस में आपके पास ट्रांजिटिव बर्ब नहीं होता उन सेंटेंस के पैसे बोई सामानिते नहीं बनाए जाते अब ट्रांजिटिव बर्ब वो होता क्या है Transitive burv का मतलब ऐसी क्रिया जिसका कोई कर्म हो जो यानि उसे उसे हिंदी में सुदिन्दी में कहते हैं सक版 क्रिया यानि जिस क्रिया का कुई कर्म होता है उसे Transitive burv कहते हैं अब मानके चलिए कि आपके पास कोई Transitive burv sentence में नहीं है जैसे एक बास समझने की कोशिश करिए किस तरही के से जैसे मैंने आपके सामने एक सेंंटेंस दिया तो इस सेंंटेंस में आप ये देखिए कि इस पूश्ट करिया का अगर आप object पूछैंगे कि क्या पोश्ट करें तब आपको आंसर मेरेगा दिलेट बहतारी समझ में है इसका मतलब आपके पास post criteria का object है deletor इसका मतलब आपकी जो post word है वो आपकी एक transit word है तो जब आपके पास active voice में कोई ट्रांसिट इपर होती है बहतारी समझ में active voice में पहले इस term को अच्छे से समझ लीजिए कि transitor burgu होता क्या है तो जब आपके पास एक्टिव गरब ज़िसे ये पोष्ट क्यों transitor burgu है क्योंगि आपके पass इसका object है तो जब किसी क्रिया का object होता है तब वो transitor burgu होती है और अगर आपके पास transitor burgu है तब आप उसका पैसे बनाते हैं लेकिन imperative sentence में अगर आपके पास transitive verbon नहीं है तब भी आप उसका पैसे बना सकते हैं वो किस तरीके से बनाते हैं वो देख लेजिए जैसे आपको एक sentence मिला कमी है देखिए इसका अगर आप पैसे बनाएंगे तो आप मैंने इसके पिछली वीडियो में जो आपको बतायता कि आप let से भी बना सकते हैं किस तरीके से कि let लगाएंगे और इसके बाद object को ले लेंगे तो object आपका d letter ये पूरा का पूरा आपके लिए क्या हो जाएगा ऐसे subject work करेगा इसके बाद क्या करेंगे helping verb के रूप में या भी लगाएंगे तो let the letter b हो जाएगा इसके बाद main verb का third लगाएंगे पूश्टे ठीक इसी तरीके से अगर आप इसमें देखें तो इसमें आपके पास जो बरवे कम इस कम क्रिया से अगर आप ये पूछेंगे किसका object क्या है तो वो आपको या नहीं मिल रहा इसका मतलब ये जो बरव आपके पास है वो ट्रांजिक्टिव बरव ना होके ये इन ट्रांजिक्टिव बरव है ये दोनों पॉइंट समझ में आ गए होंगे यहां अक्सर लोगों से गलती हो जाती है यानि हम किस तरीके से दूसरे तरीके से पैसे बनाते हैं तो मैं उसको एक पार और अच्छे से बता दू फर्स्ट अफॉल आपने इंपरेटिव सेंटेंज में ये देखना है कि क्या आपके पास ट्रांजिक्टिव बरव है अगर ट्रांजिक्टिव बरव है तो कि इसका तो अबजेक्ट होगा ही नहीं तो इसका मतलब आप इसे लेट वाले तरीके से पैसे बॉइस में नहीं बदल सकते तो इसके लिए आपके पास एक दूसरा तरीका है लेकिन यहाँ आपको पहँचानना क्या होगा कि पहले तो आप यह देखेंगे कि इसमें ट्रांजिक्टिव बर्व नहीं है उसके बाद आप यह देखेंगे कि सेंटेंस का जो मूड है इंपरेटिव सेंटेंस का जो मूड है वो ओडर होना चाहिए यानि सेंटेंस से जो भाव प्रकट होता है sentence का जो अर्थ निकलता है वो आपको आदेस जैसा लगना चाहिए जैसे अगर आप किसी से कहते है come here, यहां आओ, तो यह क्या हो गया यह एक order हो गया तो sentence में order भी है बट sentence में transitive verb नहीं है अगर यह दोनों condition apply होती है, कौन-कौन सी कि sentence में order हो और sentence में transitive verb भी नहीं हो तो इस condition में आप उसे पैसे में बदलने के लिए आपके पास यह दूसरा बनता है तरीका वो यह बनता है कि आप you are ordered to यह चुँकि इसमें order कब आओ है इसलिए आप इसे you are ordered to को अपनी होर से लगाए और इसके बाद जो आपके पास intransitive verb होगा यह कैसा बर्व हो गया यह intransitive बर्व हो गया तो इसके बाद आप इस intransitive बर्व का यूज़ कर दें अब आपको यह लग रहा होगा कि यह तो बहुत सुराल तरीका है क्या करना है हमें केबल you are ordered to जो कि हर sentence में लगेगा तो यानी कुछ लोग क्या करते हैं कि इसको learn कर लेते हैं इसमें कौनसी बात है you are ordered to समझ में आ गया हो गया लेकिन यहाँ जो problem बाली बात है उसको समझ नहीं कोसिस कीजी क्या कि first तो आपने यह देखना है कि sentence में transitive verb नहीं हो तो आप देखेंगे कि यहाँ भी आपके पास क्या नहीं है transitive verb महीं है लेकिन इन दोनों में अंतर क्या है कि यह order है और यह advice है तो यह गलती कभी हो जाती है तो इसके लिए आपको मैं यहाँ पहले clear बता दू कि यहाँ गलती किस तरीके की होती है तो एक तो यह आपको यह देखना है कि sentence आपको पढ़ने से ऐसा प्रतीत होता हो कि वाक्य में आदेश चुपा हुआ है दूसरा sentence में अगर transitive verb नहीं है तो इस condition में आप sentence को you are ordered to plus जो आपका intransitive verb है वो तो आप इसका अगर बनाइंगे तो इसका बनेगा एक तो यह बनेगा you are ordered to और इसके पास जो sentence आपके पास वो रख दीजिए to coming तो मेरे ख्याल से बात अच्छे से समझ में आ गई होगी जानि पिछली वीडियो में आप लोगों ने एक general जो rule होता है imperative sentence को पैसे boys में change करने का आप वो देखा था यह वाला लेट के त्रूब कि हम लेट के त्रूब सभी sentence को पैसे boys में change करते imperative को लेकिन यहां मैं आपको अलग लग भी बताऊंगा कि अगर sentence में ट्रांजिटिव लेकिन लेकिन लेट वाला rule केवल ट्रांजिटिव बर्व के साथ follow करते हैं आप अगर sentence में ट्रांजिटिव बर्व नहीं है तब आपने क्या देखना है कि तब आपने sentence का भाव अलग लग पहँचानना पड़ेगा ट्रांजिटिव बर्व नहीं है लेकिन order तो है तब आप उसे you are ordered to से भी बना सकते है clear हो गई होगी बात चलिए इसके बाद अब अपना next rule देखते है next rule में क्या है यही बात same लागू होगी किसमें अगर sentence में एडवाईज है तो चूँकि मैंने कल आपको एडवाईज वाले भी sentence बताए थे थोड़ा सा उन्से compare भी करेंगे किस तरीके से और समझने की भी कोसिज करेंगे कि उन तरीके से किस तरीके से आपने बनाना जैसे मांग के चलिए order आपका होगी है clear ठीक है इसके बाद यह दूसरा है वो है आपका advice ठीक है अब आपने समझना है कि अगर sentence से advice advice का मतलब क्या होता है सला अगर sentence से advice है तब आप let वाले सामझने तरीके से बना सकते हैं जैसे कैसे sentence है आपके पास help the helpless यहाँ सीधे सीधे यह सबोस करिए कि आप कोई नहीं पता कि sentence में कौन सा mood है sentence में क्या भाव हो है तब आप क्या करेंगे इतना तो पता लग रहा है कि sentence में बर्व यानि वीवन से start है जब sentence वीवन से start है इसका मतलब क्या हो गया कि sentence कैसा हो गया यह imperative हो गया तब आप उसे एक तरीका तो यह बनता है कि आप उसे let के तरीके से बना दे अगर आप इसे let के तरीके से बनाते हैं क्या करेंगे कि let का यूज करेंगे फिर sentence का जो object होगा आप उसका यूज करेंगे तो the helpless हो गया क्योंकि यहां तो transitive verb है help के लिए object में है किसकी मदद करो helpless असहाई की तो let the helpless हो गया इसके बाद be form यूज करेंगे और main verb का third कर देंगे तो help हो जाएगे इसके पहले आपने order देखा कि order वाला भी इस तरीके से हम imperative passive में change कर सकते है यहां आप देख रहे हैं कि advise वाले को भी इस तरीके से आप change कर सकते है दूसरा तरीका भी होता है कि आप advise वाला अगर कोई sentence आपको मिलता है कब आप उसे passive में बदलने के लिए should be का use भी करते है order में ऐसा नहीं था लेकिन advise में मैं आपको एक अलग से बात बता रहा हूँ कि अगर आपको ये पता लग जाता है कि sentence में आपके पास advise है देखिए मैंने आपको इसके पिछले वीडियो में भी एक बात बताई थी कि यहाँ आपको ये नहीं समझना कुछ student ये दिमाग लगा रहे होंगे कि यार जब एक तरीका है तो हमें दूसरा क्यों सीखना चलता है दिमाग चलता है लेकिर हाँ मैं ये बताना चाहूँगा कि आप किसी 10th या 12th के exam में आपको कोई ये नहीं दे रहा कि help the helpless आप इसका पैसे बना दीजिए सो आप इस तरीके से बनाए आई वहाँ आपके पास answer होगा option में और अगर option में इसका answer should भी वाले pattern से होगा तब भी आपको आना चाहिए कि इससे भी बनता है किसी दूसरे pattern से होगा तब भी आपको आना चाहिए कि इससे भी बनता है तो यहाँ आपको जितने भी तरीके होते हैं वो सारे सीखने पड़ेंगे तो एक तो तरीका यह होगा कि आप इसे let से बना सकते हैं second इसका तरीका क्या होता है कि जो advise होती है वो should से भी व्यक्त की जाती है तो इस तरीके से भी आप इसे passive में बना सकते हैं कैसे बना सकते हैं कि जो sentence का object होगा आप first of all उस object का यूज़ करेंगे और इस object को ही आप subject बना लें ठीक है लेकिन objective second क्या करना है आपने कि should we का यूज़ करना है और उसके बाद क्या करना है जो main बरवाईगी आप उसका third form यूज़ कर देंगे तो आप इस तरीके से भी इसका पैसे बना सकते हैं लेकिन इसमें आपको confusion क्या रखना है जो दिमाग में आपके confusion वहाँ पैदा होगा उसको अभी से याद रखिए कि यह confusion अमारे लिए क्या आएगा कि क्या हम sentence पढ़ करके यह पैचान पाएंगे कि sentence में advice है क्योंकि अगर sentence में advice होगा तभी तो आप should we का use कर पाएंगे अगर sentence में advice ही नहीं होगा तब आप should we का use थोड़ी कर देंगे जैसे इससे पहले मैंने आपको sentence दिया था post the letter आप कहीं यह सुचे हैं कि post the letter को भी इससे बना सकते तो नहीं बना सकते क्योंकि इसमें order है और order should we से थोड़ी ना दिया जाएगा तो इसके लिए यह बहुत जरूरी है कि आप sentence को पढ़ करके उसका meaning निकालें उसका अर्थ निकालें sense निकालें और उससे समझें कि इसमें advice है तब ही आप उसे should we से पैसे में change करें तो इस तरीके से अगर आप इसे पैसे में change करेंगे तो क्या बनेगा कि the helpless should we help यह होगया आपका second method यह first होगया कि आप let वाले तरीके से तो बनाई सकते हैं इसके बास second होगया कि आप should we वाले तरीके से भी बना सकते हैं third जो मैंने बात आपको वहाँ बताई थी कि इन दोनों ने लेकिन एक चीज़ है कि यहाँ के पास transitive birth है यानि object आपके पास होगा जिसे आप subject बना लेगी लेकिन अगर advice भी हो और sentence में transitive birth भी नहीं हो इसका तीसरा तरीका दोनों तरीके अगर मेरे ख्याल से आपकी समझ में आगए होगे तो मैं तरीका अगर दिखा रहा हूँ आपको लेकिन वो तरीका special condition है किसके लिए किस sentence में advice भी होनी चाहिए लेकिन sentence में transitive birth के place पर यहाँ क्या होगा इन transitive birth हो तब क्या करें जैसे कि आपके पास birth होती है यह बर कहा है तो यह कैसा है cutting perission करो यह किसी के लिए सला हो गई आपने advice दी लेकिन इस advice में आपके पास transitive birth नहीं है transitive birth अगर आपके पास होती तब आप उसे या तो led वाले तरीके से आप बना सकते थे या सुड़भी वाले pattern से भी आप बना सकते थे लेकिन चुकि आपके पास transitive birth नहीं है इसलिए आप क्या करेंगे आप इसे तीसरे तरीके से बनाएंगे और वो तीसरे तरीका आपके पास क्या है कि you are advised to जैसे वहाँ आपने you are ordered to का यूज़ किया था ठीक उसी तरीके से यहाँ आप यूज़ करेंगे you are advised to और प्लस इन ट्रांजिटिव वर्ज ठीक है आप इस तरीके का यूज़ करके उन imperative sentence को passive voice में change कर सकते हैं जिन में advice का वो दोता हो और sentence में ट्रांजिटिव वर्ज नहीं समझ में आरही बाद तो यहाँ advise का वो दो रहा है बट sentence में ट्रांजिटिव वर्ज भी नहीं तब आप इसका पैसे बनाने के लिए क्या करेंगे कि आप you are advised to का use अपनी और से कर दें ठीक है और उसके बाद आप जो आपके पास इंट्रांजिटिव बर्ग होगी आप उसका यूज कर दें तो यह आपका दूसरा पैटर्न हो गया कि अगर आपके सामने कोई advice चुपी हुई है sentence में तब आप उसे तीन तरीके से बना सकते है लेट वाला एक जो पैटर्न कॉमन है उससे तो सभी को बना सकते हैं लेकिन हाँ किन सभी को जिन में ट्रांजिटिव बर्ग हो पर अगर इंट्रांजिटिव बर्ग होगी तो order वाले को you are ordered to से और advice वाले को you are advised to से भी आप change कर सकते है चलिए तीसरी एपन बात करते हैं request की दो बात होगी मेरे जालते समझ में आ गया होगा कुछ sentence ऐसे होते हैं imperative sentence होते हैं लेकिन sentence में ना तो order होता है और ना advise होता है तो जब order और advise नहीं होगा तो sentence में क्या होगा फिर request होगा अगर sentence में request का बोद होता है तो ऐसी condition में सबसे पहले तो आपको यह समझना चाहिए कि sentence में आता क्या है जिससे में यह पता लगे कि sentence में request है तो request वारे sentence बढ़ी आसानी से पेंचान में आ जाते हैं यानि sentence में आपके पास please या kindly जैसे सब्दों का use किया जाएगा तो इनसे बड़ी आसानी से आप पहेंच आएंजाएंगे कि इस sentence में request का वोद हो रहा है जैसे मैं आपके सम्में एक sentence देता हूँ ये ठीक है तो चुकि यहाँ please आया हुआ है तो आप please से पहचान जाएंगे कि sentence में request है ऐसी condition में आप इसे भी let के तरीके से पैसे में change कर सकते हैं let के तरीके से अगर आप करते हैं तब आप क्या करेंगे कि first of all let का use करेंगे let के बाद जो sentence का object है आप उसका use करेंगे तो यहाँ आपके पास object दो हैं एक me है और एक ebook है आप चाहें तो me से भी बना सकते हैं और आप चाहें तो ebook से भी बना सकते हैं अगर आप me से बनाते हैं तो objective case को आप objective case में ही रखते हैं let के साथ तब आपने यह let me का use करना है इसके बाद helping verb के रूप में आप यहाँ भी लगाएंगे main verb का third करेंगे और इसके बाद जो second object है आप उसे रखते हैं पहली बात लेकिन इस तरीके में आपको यह याद रखनी है कि अगर imperative sentence में please या kindly जैसे सब्दों का use होता है तो पैसे में बदलते समय उन्हें हटा देते हैं क्योंकि उनकी आवश्यक्ता नहीं होती ठीक पहली बात यानि please या kindly का use आप यहाँ किसी तरीके से नहीं करेंगे इसका दूसरा तरीका भी हो सकता था कि आप मी से न बनाते हुए एबुक से भी बना सकते हैं तो आप एबुक से बना सकते हैं लेकिन एक तरीका जो साथ मैंने आपको पीछे बताया था कि यदि पैसे बॉइस में जीवित कर्म को डारेक्ट और इंडारेक्ट अगर आप समझ लेते हैं तो तो अच्छी बात है ठीके अगर पैसे बॉइस में इंडारेक्ट अब्जेक्ट को बर्व के बात में लिखना होता है तो उसके लिए टू लगाना होता है तब आप यहां to me का use करें बात आगी होगी समझ में तो इस तरीके से आप बना सकते हैं ये तो मैंने आपको पीछे भी बता दिया था क्या? कि अगर imperative sentence से order का word होता है तब आप उसे let से change कर सकते हैं advice होता है तब आप उसे let से बदल सकते हैं और अगर request होता है तब भी आप उसे let से बदल सकते हैं लेकिन अगर transitive verb नहीं आया तो जैसे यहां था तो ऐसी condition में आप उसे किस तरीके से बदलेंगे तो उसमें भी आपको देखना है जैसे आपके सामने कोई sentence दिया गया है please say down तो यहां आपको इस sentence में देखने को मिल रहा है कि इसमें कोई transitive verb नहीं लेकिन हाँ sentence से पता लग रहा है कि sentence में please दिया हुआ इसका मतलब sentence से request का बोल हो रहा है यहां पहचानना आपके लिए बड़ा आसान रहेगा order और advice की तुनला में क्योंकि order और advice में आपको हर्थ करके निकालना है sentence निकालना है sentence का तपता लगेगा लेकिन यहां please से आप समझ जाएंगे kindly से आप समझ जाएंगे कि sentence में request है अगर sentence में request है और sentence में transitive verb नहीं है जैसे sit down transitive verb नहीं है तो ऐसी condition में आप उसे passive में बदलने के लिए क्या करेंगे कि you are requested to इसका use आप अपनी और से करेंगे और plus intransitive verb यहां भी आपको एक बाद जो ध्यान रखनी है वो यह रखनी है कि passive boys में आपको please और kindly जैसे सब्दों का use नहीं करना है क्योंकि you are requested to से ही यह अर्थिस्पस्ट हो जाता है ठीक है तब आप यहां भी क्या करेंगे कि इसका अगर बनाएंगे तो आप यह कर देंगे कि you are requested to और intransitive verb intransitive verb वो आपकी क्या है symptom तो साहथ अब आपको तो तीनों बाते अच्छे से समझ में आ गई होंगी कि अगर order हो तब आप उसे you are ordered to से बट intransitive verb हो अगर advise हो तब आप you are advised to से बट intransitive verb के साथ और यदि request हो तो you are requested to से intransitive verb के साथ बना सकते हैं लेकिन अगर constructive verb है तब आप उसे let से बनाते हैं ठीक है? हाँ थोड़ा सा advise में याद रखना है कि advise बाले को आप शुडवी से भी बना सकते हैं लेकिन आप पेंचान जाएं कि sense क्या है sentence का तो इस तरहीके से आपको passive voice में imperative sentence को passive voice में किस तरहीके से बदलते हैं उसके तीनो पैटरन आ गए अब चलिए आज आपके लिए passive voice के अलावा imperative sentence के बन यहीं नहीं होते यानि order, advise और एकर जो अपने तीन स्टार्टिंग में पढ़े थे उनके अलावा पहले आपको एक अलग प्रकार के या imperative हिंदी से इंग्लिस में मैं आपको बताऊंगा यानि कुछ imperative sentence ऐसे होते हैं जिन से permission का बहुत होता है साइद आप लोग हिंदी या बोलते हैं तो इनका use बहुत करते हैं हिंदी में देकर हाँ, वहाँ तोड़ा दिमाग में नहीं रहता क्योंकि हिंदी हमारी मदा टंग है तो हमें वहाँ ज़्यादा दिमाग लगाने की आवशक्ता ही नहीं होती कि क्या लगा के बोलना हैं क्या नहीं लगा के बोलना चीज़ें अपने आप से लग जाती हैं हाँ लेकिन जब हम उनको इंगलिस सीखते हैं तब तोड़ा सा उस पे ध्यान देते हैं कि हाँ यार यार ये लगाते तो हैं जैसे जब हिंदी में कहीं भी आप पर्मीशन लगाते हैं और इंपरेटिव सेंटेंस बोलते हैं तब आप ने देखा होगा कि आप सेंटेंस के उसे खेलने देखा होगा ने दो तो ये क्या होगा इसमें आप पर्मीशन का बोद हो रहा है सेंटेंस से तो यानि पहले आपको ये समझना है कि जब इंपरेटिव सेंटेंस से पर्मीशन का बोद करा जाता है तो ऐसे ही सिती में sentence के हिंदी में बात कर रहा हूँ पहले हिंदी में आप अच्छे से समझ जाएंगे फिर उसे English में translate अच्छे से करना चीख जाएंगे तब उसका पैसे बच्छे से बना पाएंगे तो पहले तो यह है कि इनसे permission का बोद होता है अब बात करते हैं कि जब permission का बोद होगा तो यहां जैसे हमने लगाया उसे समझ मैं कि नहीं तो इस जगे को अगर आप इसे English में translate करेंगे जैसे उसे खेलने दो तब आप इसे English में किस इमूल से translate करते हैं इसे English में आप translate करते हैं कि let लगाएंगे let के बाद यह active boys बता रहा हूं कि यह आप यह नहीं समझें कि let लगा दिया तो पैसे लए इसके बाद आप object के रूप में या तो him या हर या them इनका use करेंगे यानि let प्लस आप object का use करेंगे इसके बाद जो भी आपकी main verb होगी आप उसका use करेंगे तो let प्लस जो object होगा उस object का use करेंगे main verb का use करेंगे और उसके बाद अगर आपके पास कोई direct object होगा तो आप उसका use करेंगे यह सब तो indirect object थे तो यह नहीं आप इसे पिलकुल सामाने तरीके से देख सकते हैं कि जब imperative sentences से permission का बोद होता है तब हम उसे English में किस तरीके से translate करते हैं पहले वो देखिए Hindi में कैसे पहचानना है कि sentence में ने दो आएगा ठीक है English में आप उसे किस तरीके से translate करेंगे इस तरीके से जैसे यहाँ आप क्या करेंगे कि let का use करेंगे इसके बाद जो यहाँ object होगा आप उसका use करेंगे जैसे उसे उसे का मतलब हमिया हर किसी को भी मान सकते है उसे का मतलब आप उसे लड़का भी कह सकते है और लड़की भी तो मानके चलिए कि let हैं इसके बाद आपकी main work क्या है खेलना तो आपने उसके यह use करती है फ्ले तो इस तरीके से आप एक सामान पर्मीशन वाले imperative sentence को हिंदी से English में translate करते है बातारी समझ में अब आपने इसे यहाँ हमें यह समझना है कि पहले हमें active समझना है active को कैसे translate करते हैं वो समझना है ठीके दूसरा क्या होता है कि यह तो permission हो गया अगर permission के बाद आप दूसरी चीज की बात करते हैं दो चीज़ें होती है तो दूसरे चीज़ आपका होता है proposal और suggestion तो पहले आप में क्या करना है कि imperative sentence के total भाव कितने होती है order होता है advice होता है और request होता है उन तीनों को आप बीवन से start करते थे इसके बाद आपका एक कुन सा होगया permission इसे आप left से start करते हैं और चौसा होगया आपका proposal या suggestion जब proposal या suggestion हम कभी हिंदी में बोलते हैं imperative रूप में तब हमें वहां क्या मिलता है तब हमें वहां मिलता है चलो चल sentence है किस प्रकार का भाव होगा चलो चलें का बोद होगा किस में? proposal या suggestion में किस तरीके से चलो चलें का बोद होगा वो देख लीजिए जैसे जैसे आपने कहा कि चलो चाई पी तो इसमें जो बोद हो रहा है वो क्या हो रहा है? यानि जो sentence निकलना है वो चलो चाई पीने चले तो इस तरीके का या sense निकलेगा इसका मतलब क्या हो गया? कि किसी ने आपके सामने चाई का proposal रखा या proposal या चाई का suggestion ठीक है? तो जब इस प्रकार का वोद होता है तो ऐसी condition में हम इसे पहले तो इंग्लिस में किस तरीके से translate करते हैं? इसे इंग्लिस में translate करने के लिए सारी की यही होती है के बल्ग क्या होता है? कि indirect object के रूप में असका यूज कर दिया जाता है तो यहां हम let के साथ असका यूज करने लगते हैं जैसे चलो चाई पीए इसका मसलब let us अब ये let us यह होता है उसको काफी sort में यूज करने लगए हैं लोग let's चाई पीना, take पी पहले हिंदी से इंग्लिज में अगर अच्छे से समझ में आ जाए रहा तब कहीं आप उसका पैसे बच्छे से बना पाएंगे बात ओनों समझ में आगी होगी पहले इंपरेटिव के टोटल समझ लीजिए इंपरेटिव से कौन-कौन से बाव है imperative से order है B1 से start होगा advice है B1 से start होगा request है B1 से start होगा अगर imperative से permission है तो हिंदी में हम लोग क्या मोलते उसके लिए ने दो वो let से start होगा और यदि imperative से suggestion है या proposal है तो ऐसी condition में वो भी let से start होगा लेकिन difference क्या है जब यहाँ let से start होगा यानि permission में तो indirect object के रूप में आप him, her और wham का use करेंगे लेकिन अगर आप suggestion के रूप में या proposal के रूप में लेंगे तो असका use करेंगे इसका भी थोड़ा सा अगर समझने की कोसिस करेंगे तो समझ जाएंगे नहीं proposal proposal माने प्रस्ताव रखा जाता है जैसे चलो खेलें, मतलब चलो खेलने चलें तो इसमें क्या होगा है चलो खेलें तो वो अकिला तो नहीं खेलेगा इसमें उसके सामने आले लोग चाहिए इसका मतलब वो सब मिल करके तो वो सब हम हो गए और हमको objective के इसमें आपने लिया तो अस हो गया तो इस तरीके से यहां काई-काई का यूज़ करेंगे आप यानि प्रपोजल और सजेशन में आप असका यूज़ करेंगे तो पहले आपको यह दोनों बातें अच्छे से समझ में आ जाए कि हिंदी में इनको किस तरीके से यूज़ करते हैं उसका English Translation किस तरीके से किया जाता है फिर इनका Passive कैसे बनाते है इससे आप लोगों को बोलचाल में भी थोड़ी सी सविदा होगी और अच्छा लगेगा कि हाँ हमें ये चीज़ समझ में आए अब चलो यहां ये दोनों चीज़ा होने के बाद अगर आप चाहें तो ये किस टेक्शर दिमाग में रख सकते हैं कि अगर Permission होती है तो तो हेमार और देम का यूज़ करते हैं बट अगर यहां प्रपोजल हो जाता है तब आप लेट के साथ में असका यूज़ करने लगते हैं अब बात करते हैं इनके पैसे की ठीके देखे इन चीज़ों को मैं यहां पैसे बॉइस में काफी अच्छा कराने की कोसिश करूँगा यह आप अभी एक बार इनके पैसे कर लीजिए अगर आपके पैसे बच्छे हो जाएंगे तो उसके बाद जैसे मुझे एक बार यह लगने लगे कि यहां आपके पैसे बच्छे हो गए तो उसके बाद मैं इसकी प्रैक्टिक्स अच्छे से कराऊंगा जिससे यह चीज़ें आप लोगों को बड़ी एजी लगने लगेंगे और बोलचाल की बाद में भी जब आप इनका यूज कर दे लगेंगे तब तो यह आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा जैसे अभी जो मैंने आपको बताया था एक्टिव का एक्टिव में मैंने आपको क्या बताया था कि आप लेट लगाएंगे लेट के बाद आपके पास क्या होगा इन डायरेक्ट अबजेक्ट होगा ठीके इन डायरेक्ट अबजेक्ट के बाद आप भीवन लेंगे और उसके बाद आप डायरेक्ट अबजेक्ट लेंगे यानि यह आपका हो गया एक्टिव मैंस ठीके अब यहां इंडारेक्ट अबजेक्ट की रूप में यहां क्या होगा अगर यहां मी, हिम, हर और देम आता है यहां क्या आता है यहां तो मी आ जाए यहां हिम आ जाए यहां हर आ जाए यहां देम आ जाए इसका मतलब यह परमीशन होगे और अगर यहां indirect object के रूप में अस आ जाएगा तो इसका मतलब यह क्या हो गया? प्रपोजल हो गया लेकिन है दोनों ही क्या ही active? ठीक है? जब आप इसका passive बनाएं एक sentence और देख लिए जिससे आपको और clear हो जाएगा जैसे let me do this work यह active है लेकिन इससे काईगा बहुत हो रहा है permission का let me do, मुझे करने दो this work यह काम, यानि मुझे यह काम करने दो समय में आ रहा है अगर इसकी जागे यह करने let us work यह क्या हो गया? यह चलो काम करें चलो काम करनी चलें इसका मतलब यह proposal हो गया यह suggestion हो गया तो इस तरीके से पहले आपको दोनों पहचानने लेकिन हैं यह दोनों के दोनों कौन से active जब आप इनका पैसे boys बनाएंगे तो पहले आप यह देखना है कि अगर आपके सामने permission है यह permission है चलो इसको अभी अठा लेते हैं जिससे आपको वह पहले permission समझ में आ जाए तो अगर आपके सामने permission है तो ऐसी condition में जब आप पैसे boys बनाएंगे तो first of all तो आप let के लिए let का use करेंगे और जो sentence का direct object है आपको इस direct object को आगे लेंगे objective case में तो इस तरीके से यहां क्या आजाएगा let plus direct object इसके बाद यह मैंने आपको बताएगी यह आपके लिए आप समझ सकते हैं कि यह subject हो गया इसके बाद helping आप लगाएंगे तो b लगाएंगे इसके बाद क्या करेंगे main word की third लगाएंगे b three और इसके बाद क्या करेंगे by plus जो आपके पास indirect object है आप उसे by plus object में change कर देंगे तो इस तरीके से यह permission वाले जो sentence होंगे यह जो मैंने अभी active में बताएगे आप इनके पैसे बना पाएगे लेकिन यहाँ ध्यान रख रहा है कि आपके पास क्या होना चाहिए यह permission वाले sentence अब आप इसका पैसे बनाएंगे तो first of all आप let के लिए let का use करेंगे sentence में object है आपके पास this way कौमसा direct object यानि आप सीधे समझ सकते हैं कि निर्जीव कर देंगे आप इसे आगे लेंगे तो क्या हो जाएगा यह this way helping wow के रूप में आप यहाँ यानि जो passive voice बनता है वो we form में बनता है इसके बाद जो main work है do इसका third कर देंगे और इसके बाद क्या करेंगे जो आपके पास indirect object था आप इसे by plus object में बदल देंगे तब यह आपका हो जाएगा let this work be done by me तो इस तरीके से आप किसको change कर पा रहे हैं यहाँ दिमाग में यह रख रहा है कि यह होगे आपका permission तो इस तरीके से आप सामाने तरीके से permission बारे sentence को change कर सकते हैं हाँ अगर इसकी जगे कहीं proposal होता है तो ऐसी condition में मैंने अभी आपको क्या बता है कि let लेट के बाद आपके पास अस होगा और उसके बाद बीवन होगा यह होगे आपका active काई में proposal suggestion जब आप इसका पैसे बनाएंगे तो इसमें चूंकि आपके पास direct object नहीं होगा ऐसी condition में आप इसे पैसे boys में बदलने के लिए यहाँ चूंकि यह suggestion है इसलिए आप it is suggested का use अपनी ओर से करेंगे जैसे आप वहाँ कर रहे थे you are क्योंकि वहाँ direct object नहीं है सिद्धी सिद्धी बात है वही टांजिटिव पर जो में चीज़ है वही है कि आपके पास object नहीं है लगाने को इसका मतलब आप यहाँ क्या करेंगे कि it is suggested to का use अपनी ओर से करेंगे और it is suggested to करने के बाद फिर आप क्या करेंगे कि जो suggestion होता है उसे हम काई से sort से भी बना सकते हैं तो हम क्या करेंगे प्लस वी जो हमारे पास objective के एसास होगा चली इसको अटा देते हैं जिससे और अच्छे से आपको समझ में आएगा यह तो आगया होगा उपर वाला देखिए अगर यह आता है आपका लेट प्लस अस प्लस वी बन तो इसे आप पैसे में बनाएंगे चूंकि यह suggestion है तो आप पैसे में बनाने के लिए क्या करेंगे कि it is suggested यह अपनी ओर से यूज करेंगे क्योंकि sentence से suggestion का वो दो रहा है इसके बाद sorry it is suggested that इसके बाद जो इसका objective case है आप उसे subject बनाएंगे रस्ली चीक है इसके बाद आप क्या करेंगे कि helping work के रूप में आप यह शुड़का यूज करेंगे चीक है और उसके बाद जो sentence में होगा आप उसका use कर देंगे मतलब dot dot other words इस तरीके से अगर आप इस let's work तो अभी मैंने आपको sentence दिया था साए let us be one यह जो इसके पहले मैंने आपको sentence दिया था आप इसका पैसे बनाएंगे let us work तब आप यहाँ क्या करेंगे यानि यह सब चीज़ है आप इस let us से ही समझ जाएंगे कि अगर sentence में let us आया है मतलब suggestion है suggestion है इसका मतलब हमें it is suggested to तो it is suggested that जैसे वहाँ कर रहा है थे लेकिन यहाँ चुकी आप तो इसे आप subjective case में that we should और जो says word है जैसे we should work इस तरीके से आप इसे पैसे में बदल पाएं तो मुझे लगता है कि लगग लगग समझ में आ गया होगा आपका कि आपको किस तरीके से सभी imperative sentence के पैसे आप बड़ी आसानी से बना सकते हैं इसके बाद मैं आपको इसकी description में कुछ imperative sentences के exercise दूगा अगर आप उन्हें अच्छे से समझ पाते हैं अगर आप कर पाते हैं तो अच्छी बात है आप जिसमें आपको कोई mood समझ में नहीं आता कोई चीज समझ में नहीं आती तो आपको हलाकि यह है कि उसके answer आपको नीचे मिलेगी आप comment भी कर सकते हैं ओके